अब अगर हम स्टार्ट कर रहे हैं बिहार के करंट अफेयर्स तो पहली इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमें पता होनी चाहिए कि नीतीश कुमार जो बिहार के चीफ मिनिस्टर हैं flags of projects worth over 500 crore 500 crore के प्रोजेक्ट्स को उन्होंने पूरा फ्लैग दे दिया है गो अहेड दे दिया है ग्रीन सिग्नल दे दिया है। और अगर हम बात कर रहे हैं तो उन्होंने फाउंडेशन स्टोन रखा है 750 प्रोजेक्ट्स का। 750 प्रोजेक्ट्स में अगर हम बात कर रहे हैं तो टोटल कुल 500 करोड़ रुपए लगेंगे। और यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं तो खगारिया और बेगूसराय के डिस्ट्रिक्ट्स पे ज़्यादा इन पे फोकस रहेगा। और अगर हम बोल रहे हैं तो ये विकास समीक्षा यात्रा भी इन लोगों ने शुरू करवा दी गई है। तो टोटल 750 प्रोजेक्ट्स में कुल 500 करोड़ रुपए डेवलपमेंट के लिए दिए जाएंगे। बिहार की स्टेट गवर्नमेंट ने बैन कर दिया है इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट्स, ई सिगरेट्स को बिहार की गवर्नमेंट ने बैन कर दिया है। और ये जो बैन है सिगरेट्स में, इसका डिस्ट्रीब्यूशन, सेल, परचेज, कुछ भी तरह का एडवर्टाइजमेंट ई सिगरेट्स का पूरी तरह से बैन हो चुका है। ऑनलाइन परचेज भी ई सिगरेट्स का बंद कर दिया गया है। तो ई सिगरेट्स बिहार में कंप्लीटली बैन कर दी गई हैं बिहार की गवर्नमेंट के साथ। Drug controller general of India DGCI ने भी आ, पूरा का पूरा बताया कि निकोटीन होता है इसमें और इसीलिए अन्य क्षेत्रों में पहले से ही बैन था और बिहार ने ई सिगरेट्स को पूरी तरह से बैन कर दिया है। साथ ही साथ में ई हुक्का भी बैन हो गया है बिहार में। और अगर हम बात कर रहे हैं तो ये क्योंकि सिंफुल गुड्स माने जाते हैं, ये आपातकालीन मतलब काफ़ी ज़्यादा ये कह रहे हैं कि सिंफुल गुड्स है, इसीलिए बिहार सरकार ने इन्हें बैन कर दिया है। बिहार कैबिनेट ने 105, 105 करोड़ रुपए दे दिए हैं महादलित विकास मिशन को। महादलित विकास मिशन की अगर हम बात कर रहे हैं तो most deprived section of schedule caste, जो स्केड्यूल कास्ट के सबसे ज़्यादा डिप्राइव्ड सेक्शंस है, जो महादलित विकास कमीशन है उस उन लोगों पे फोकस करेगा और 105 करोड़ रुपए इसके लिए धनराशि दी गई है। ये मिशन जो है ये 2008 में सेटअप हुआ था और ये क्यों हुआ था, क्योंकि एक ऑटोनॉमस अपने ही आप में एक बॉडी है जो कि S C S T welfare department के अंदर काम कर रही है। और अगर हम बात कर रहे हैं तो एक और चीज़ यहाँ पर हमें पता होनी चाहिए, महत्वपूर्ण है कि high security jail, high security jail जो है फुलवारी शरीफ ब्लॉक पटना डिस्ट्रिक्ट में आ, बना दिया गया है और यहाँ पर ऑलमोस्ट 50 से ज़्यादा करोड़ रुपए का इन लोगों ने इसके अंदर इन्वेस्टमेंट किया है। अब अगर हम बात कर रहे हैं तो दिल्ली रिचेस्ट स्टेट बन के आया है और बिहार पुअरेस्ट स्टेट बन के आया है according to the national family health survey. National family health survey ने ये घोषित कर दिया है कि बिहार पुअरेस्ट है। और ये कैसे फिगर आउट होता है, ऑफकोर्स ये जो वेल्थ, वेल्थ क्विंटाइल है इसके अंदर दिल्ली और पंजाब सबसे ज़्यादा उभर के आए हैं रिच प्लेसेस, और बिहार सबसे ज़्यादा लोएस्ट होके आया है। और ministry of health and family welfare ने ये पूरी की पूरी फाइंडिंग्स को लिया है, आपकी एन एफ एच एस फोर की फाइंडिंग्स को। और अगर हम बात कर रहे हैं तो स्कोर्स कैसे इन लोगों ने बनाए थे, कंज्यूमर गुड्स जो ओन कर रही है जनता उनके बेसिस पे, साथ ही साथ में उनके पास availability of clean clean drinking water है, अन्य सुविधाएं हैं, उसके माध्यम से इन लोगों ने डिक्लेयर किया था कि कहाँ यहाँ उनकी जनता रिच है या पुअर है। साथ ही साथ में जो आपकी, जैसे कि हम लोगों ने कहा, दिल्ली और पंजाब के क्षेत्र सबसे ज़्यादा पाए गए हैं, वेयर लोएस्ट क्विंटाइल बिहार के अंदर पाया गया है। तो बॉटम जो है वो आपका बिहार में आया है। अब अगर हम बात करें तो नीतीश कुमार ने first Mufti Mohammad Saeed award for probity in public life जीता है। अगर हम बात करें मुफ्ती मोहम्मद सईद की तो ये चीफ मिनिस्टर मुख्यमंत्री रह चुके हैं जम्मू एंड कश्मीर के, जिनका निधन हो गया था 2016 में और जनवरी 2016 के बाद इनकी बेटी महबूबा मुफ्ती ने टेक ओवर कर लिया था। उन्हीं की ही डेथ को, उन्हीं की ही पूरी की पूरी लाइफ को कमेमोरेट करते हुए मुफ्ती मोहम्मद सईद अवार्ड रखा गया था, जो कि नीतीश कुमार को पहली बार दिया गया है। और ये जो फर्स्ट प्राइज है public probity in public life के लिए दे रखा था। uh, जैसे कि हम लोगों ने कहा कि death anniversary of PDP founder Mufti Mohammad Saeed के लिए था। Water Resources Ministry signs MOU with Bihar and Jharkhand for completion of the North Koel Reservoir Project. तो अगर हम बात कर रहे हैं तो पूरा का पूरा एक MOU साइन हो चुका है बिहार और झारखंड के कंप्लीशन, बिहार और झारखंड के साथ to complete the North Koel Reservoir Project. अगर हम बात कर रहे हैं नॉर्थ पूरे के पूरे नॉर्थ कोयल रिजर्वायर प्रोजेक्ट की, तो हमें याद रखना है कि ये under long term irrigation fund for North Koel Reservoir Project के नाम से अप्रूव हुआ है। और इससे क्या बेनिफिट्स मिलेंगे, इससे ये पूरा का पूरा जो प्लान है ये प्रोवाइड करेगा irrigation to almost one lakh eleven thousand, एक लाख से ज़्यादा हेक्टर्स ऑफ लैंड को एनुअली ये इरिगेशन प्रोवाइड करेगा नॉर्थ कोयल प्रोजेक्ट, राइट। और अगर हम बात करें डिस्ट्रिक्ट्स की तो पलामू और गढ़वा डिस्ट्रिक्ट्स झारखंड और औरंगाबाद के, ये इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट हुए जाएंगे। औरंगाबाद, झारखंड, गया डिस्ट्रिक्ट्स जो है बिहार के, ये इस पूरे के पूरे नॉर्थ कोयल रिजर्वायर जिससे इरिगेशन प्राप्त होगा, जिससे सिंचाई प्राप्त होगी, जिससे वाटर प्रोवाइड होगा फार्मर्स को, उसके लिए मददगार रहेगा। अब अगर हम बात कर रहे हैं अग, अगली इंपॉर्टेंट घटना की जो Bihar Current Affairs के लिए ज़रूरी है, आईएनएस विक्रमादित्य। आईएनएस विक्रमादित्य जैसा कि आप ये पिक्चर को भी देख सकते हैं, affiliated to arms army's Bihar regiment IAFs, right. तो अगर हम बात करें ये फॉर्मली अफिलिएट हो गई है आईएनएस विक्रमादित्य, ये जो पूरा का पूरा नेवल बेस शिप है ये फॉर्मली बिहार रेजिमेंट के साथ अफिलिएट हो गया है। Vikramaditya is a symbol of power in the sea, ये सिंबल ऑफ पावर है और ये काफ़ी ही बड़ा है। इसका लेंथ भी जैसे कि दिखाया गया है 280 मीटर से ज़्यादा का इसका पूरा का पूरा लेंथ है और ये अब बिहार रेजिमेंट के साथ ऑफिशियली पूरा का पूरा गठित हो चुका है। और इनका अफिलिएशन मोटो क्या है, victory through jointness, victory through jointness इनका ऑफिशियल आईएनएस विक्रमादित्य का टोटल मोटो है जो बिहार रेजिमेंट के साथ जुड़ गया है। बिहार स्टेट ने लूज सिगरेट्स को बैन कर दिया गया है। अगर कभी भी आपको लूज सिगरेट्स मिल रही हैं दैट मीन्स आपको पैक में नहीं लेकिन खाली सिगरेट्स दी जा रही है तो वो बंद हो गई हैं। और बिहार ऐसा बारवा बारवा क्षेत्र है, बारवा स्टेट है जिसने इसको बैन किया गया है। Cigarettes and other tobacco products COTPA to दो हज़ार तीन ने ये पूरा का पूरा मूवमेंट स्टार्ट किया था और अस्सी परसेंट लोग जो हैं वो लूज सिगरेट्स लेते हैं, इसीलिए ये पूरा का पूरा चीज़ बंद करने के लिए बिहार ने भी इसके साथ घटित हुए हैं। Lok Sabha speaker Sumitra Mahajan inaugurate CPA, Commonwealth Parliamentary Association जो है आपका CPA, Commonwealth Parliamentary Association conference को सुमित्रा महाजन ने बिहार में पटना, बिहार के पटना क्षेत्र में इनॉग्रेट किया था। और अगर हम बात कर रहे हैं तो मेन सब्जेक्ट डिस्कशन क्या था, पार्लियामेंट का रोल क्या है in the development agenda, parliament किस तरह की भूमि रचता है, ये पूरा का पूरा आपका कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन का मेन ऑब्जेक्टिव था यहाँ पर। और ये इनका सिक्स्थ कॉन्फ्रेंस था जो घटित हुआ था। कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन जो है ये पहले अंपायर पार्लियामेंट्री एसोसिएशन कहलाया जाता था और ये एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो सपोर्ट करती है गुड गवर्नेंस, डेमोक्रेसी और ह्यूमन राइट्स को। ये पूरा का पूरा इन सब चीज़ों के ऊपर फोकस करती है। और अगर हम बात करें तो नाइन रीजन्स है अभी और 180 ब्रांचेस इनकी पहले से ही हैं। के एस द्विवेदी अपॉइंट हो गए हैं director general of police, DGP ये इलेक्ट हो गए हैं ऑफ बिहार। के एस द्विवेदी ने किससे लिया है? पीके ठाकुर से। पीके ठाकुर जो पहले डीजीपी थे, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस थे, अब उनसे आपके के एस द्विवेदी जी ने ये पूरा का पूरा ले लिया है। और इन्होंने कब लिया था? जब आपके पीके ठाकुर रिटायर हो गए थे ट्वेंटी एथ फरवरी को, और इन्होंने फर्स्ट मार्च से पूरा का पूरा चार्ज ले लिया है। अ, सुशील मोदी ने इनॉग्रेट कर लिया है बिहार का पहला स्टार्टअप हब पटना के अंदर। बिहार के deputy chief minister Sushil Modi ने, सुशील कुमार मोदी ने, सुशील के मोदी ने पूरा का पूरा जो आपका पहला स्टार्टअप हब है पटना में उसे इनॉग्रेट कर दिया है। इस हब के माध्यम से सब लोगों को, अ, मुफ्त में प्लग एंड प्ले, मतलब कि अगर कोई स्टार्टअप के लोग हैं, जन, अ, स्टार्टअप के पूरी की पूरी स्टार्टअप है तो उनको काम करने के लिए कहीं पे जगह दी जाएगी, तो वो पूरी की पूरी मुफ्त में plug and play facilities Bihar की गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी। और ये इसलिए है ताकि ये इंकरेज कर सके एंटरप्रेन्योरशिप को, ये इंकरेज कर सके स्टार्टअप्स को। तो ये चीज़ ध्यान में रखनी पड़ेगी। वर्क स्टेशन जो है, ऑफिस स्पेस जो है, वो प्लग एंड प्ले फैसिलिटी पूरा का पूरा आपको Bihar government free of cost provide कर रही है। और साथ ही साथ में ये कंपनीज जो हैं ये सारी स्टार्टअप कंपनीज को दिया जा रहा है स्टार्टअप हब में। बिहार ने अपना एक सौ छह, छवा, one six, one hundred and six foundation day मनाया है। अगर हम बात करें तो बिहार पहले अनडिवाइडेड बंगाल का पार्ट था और बिहार अनडिवाइडेड बंगाल से कैसे कब, अ, हट गया था? अ, 1912 में, 1912 में ट्वेंटी सेकेंड मार्च को, 22 मार्च को ये पूरा का पूरा अनडिवाइडेड बंगाल से हट गया था।
और इंडिपेंडेंट स्टेट हो गया था अनडिवाइडेड बंगाल से। और एक सौ one hundred and six foundation day celebrate किया गया है। और इस फाउंडेशन डे की मेन थीम क्या थी? मेन थीम ये जो 22 मार्च को हुआ था उसकी थीम थी सेनेटरी ऑफ चंपारण सत्याग्रह। तो एक पूरे के पूरे 100 साल पूरे हो गए थे चंपारण सत्याग्रह को, और elimination of dowry and child marriage के ऊपर ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ों पे ये सेनेटरी की मेन थीम्स थी। और अगर हम बात कर रहे हैं तो ये सारी की सारी बुक्स भी आई थी, नील के डब्बे, एक था मोहन, ये सारी की सारी भी बुक्स थी। पहला जो बिहार दिवस था वो 2012 में मनाया गया था। मधुबनी रेलवे स्टेशन बिहार में एक पूरा का पूरा उसको एक मेकओवर मिल गया है। पहले ये सबसे ज़्यादा गंदा रेलवे स्टेशन माना जाता था, काफ़ी गंदगी होती थी यहाँ पर, लेकिन काफ़ी सारे आर्टिशंस, कम से कम 225 आर्टिशंस जिसमें से 80% महिलाएं थी, उन्होंने मुफ्त में पूरे के पूरे रेलवे स्टेशन को अच्छी तरह से मधुबनी आर्ट से पेंटिंग कर दिया गया है। जैसे कि आप इस फोटो या आप इस फोटो में भी देख सकते हैं कि किस तरह से उन्होंने पूरे के पूरे मधुबनी आर्ट को, पूरे के पूरे मधुबनी आर्ट को अपने मधुबनी रेलवे स्टेशन पे मैथिली पेंटिंग्स के द्वारा सजा दिया है। और अगर हम बात करें तो मैथिली आर्ट जो कि मधुबनी आर्ट भी कहलाया जाता है, ये मैथिली रीजन से है जो कि बिहार में स्थित है। और जैसा कि हम लोगों ने कहा कि ये जो पूरा का पूरा जो फीट है जो, जो इन लोगों ने पूरा अचीव किया है रेलवे स्टेशन को बनाने के लिए, ये वर्ल्ड रिकॉर्ड भी सेट कर दिया गया है इससे। आगे बढ़ते हुए प्राइम मिनिस्टर मोदी ने लॉन्च कर दिया है इंडियन रेलवेज फर्स्ट 12000 HP make in India electric locomotive. तो ये इलेक्ट्रोमोटिव, इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव जो है ये इंडियन रेलवे का पहला मेक इन इंडिया लोकोमोटिव है। इससे पहले ज़्यादातर हम लोग बाहर से लेते हैं, इंपोर्ट करते हैं लोकोमोटिव्स को, और ये जो फर्स्ट मेक इन इंडिया है 12000 एचपी इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव, ये इसकी जो फैक्ट्री है, फैक्ट्री बिहार के मधेपुरा में है। बिहार के मधेपुरा में फर्स्ट इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव जो कि मेक इन इंडिया का है वहां पर है, और ये सहारनपुर में, and now will go to Saharanpur in Uttar Pradesh. ये अब सहारनपुर उत्तर प्रदेश में चली जाएगी। अब अगर हम बात करें तो प्राइम मिनिस्टर ने एड्रेस कर दिया है national convention of Swachhagrahis, Swachhagrahis launch launches development projects. तो प्राइम मिनिस्टर ने जो सारे के सारे स्वच्छागरीज हैं उनको नेशनल कन्वेंशन पे एड्रेस किया था। और अगर हम बात करें स्वच्छागरीज को तो ये क्लीनलीनेस के एम्बेसडर्स है, स्वच्छ भारत से एसोसिएटेड है, और ये Motihari east Champaran district of Bihar में हुआ है। और अगर हम बात करें तो ये जो है ये पूरा का पूरा बिहार के सत्याग्रह के जो सैनिटरी सेलिब्रेशन से रिलेटेड है, जो सत्याग्रह मूवमेंट महात्मा गांधी जी ने चंपारण में शुरू करा था। और अगर हम बात करें थीम की तो सत्याग्रह से स्वच्छाग्रह, ये इसकी इंपॉर्टेंट थीम है।
अगर हम बात करें डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स की launch by prime minister Modi in Motihari, तो ये डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स जो प्राइम मिनिस्टर मोदी ने मोतिहारी में स्टार्ट किए हैं, इन्होंने कम से कम 6,600 करोड़ के प्रोजेक्ट्स मोतिहारी में शुरू कर दिए हैं, जैसे कि वाटर सप्लाई एंड सैनिटेशन। अगर हम बात करें कुछ कुछ ज़िला के जो इनसे बेनिफिट लेंगे तो गंगा प्रोजेक्ट्स में अगर हम बात करें तो पटना हो जाएगा और पटना के कुछ क्षेत्र है जो कि इन सब में आएंगे। रेलवे सेक्टर के अंदर भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट लिया जाएगा, जैसे कि मुजफ्फर, मुजफ्फरपुर, संगोली, संगोली, वाल्मीकि नगर, ये सारे के सारे जगह आएंगे। और अदर प्रोजेक्ट्स की अगर हम बात करें तो नेशनल हाईवे टू औरंगाबाद में पेट्रोलियम ऑयल ल्यूब जो है, एलपीजी जो है, वो सारे के सारे रखे जाएंगे। बिहार के अंदर हाईएस्ट क्राइम रेट देखा गया है अगेंस्ट एससी एसटी और बंगाल में लोएस्ट है। ये डेटा जो है ये आपको प्रोवाइड हुआ है एनसीआरबी डेटा के थ्रू। अगर हम बात कर रहे हैं तो बिहार में highest number of crime rates हुए हैं और ये highest number of crime rates जो है और लोएस्ट कहाँ पर है, वेस्ट बंगाल के अंदर। क्राइम स्पेसिफिकली एससी के अगेंस्ट ये भी ज़्यादा हाई रहे हैं बिहार के अंदर, जो कि हमें uh, थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। अब लो प्रेवलेंस ऑफ कोर्स जैसा कि कहा गया वेस्ट बंगाल में सबसे लो था, केरला में भी काफ़ी लो क्राइम रेट पाया गया है। NDMA conducts first ever mock exercise on bio disasters at Patna airport. Patna के एयरपोर्ट के अंदर पहला mock exercise against bio bio disasters रखा गया है। ये airport emergency handlers, airport emergency handlers जो हैं इन लोगों ने ये रखा गया है लोक नायक जयप्रकाश एयरपोर्ट के अंदर पटना के अंदर। और ये national disaster management authority NDMA भी इसके में भागीदारी था। अगर हम बात करें तो इबोला आउटब्रेक, क्योंकि काफ़ी बार हम देखते हैं कि एयरपोर्ट के थ्रू जो विश्व में बीमारियां हैं, जैसे ही वहाँ पर आपके विजिटर्स टूरिस्ट आ रहे हैं तो वो डिजीज़ेस को भी लेके आ रहे हैं। इसीलिए ये पूरा का पूरा जो मॉक एक्सरसाइजेस है, ये जो बायो डिजास्टर्स होते हैं इनको रोकने के लिए, ताकि अगर कोई बाहर दूसरे मुल्क से आ रहा है अंदर, ताकि जैसे अगर वो इबोला के डिजीज़ को लेके आ रहा है या अन्य डिजीज़ेस को लेके आ रहा है तो हम उसे रोक सकते हैं। तो इसीलिए ये पूरा का पूरा मॉक एक्सरसाइज उन लोगों ने पटना एयरपोर्ट पे रखी गई थी और इसके अंदर ऑफ कोर्स आपका नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी भी शामिल था। पटना टॉप करता है फोर जी कनेक्टिविटी को अमंग्स्ट ट्वेंटी लार्जेस्ट सिटीज। तो पटना ने फोर जी का, फोर जी की जो कनेक्टिविटी है उसको टॉप कर दिया गया है एंड ये अहेड है लाइक you know क्षेत्रों से, जैसे कि बेंगलुरु, मुंबई, दिल्ली से, ये भी इनसे भी ज़्यादा अहेड है। और अगर हम बात करें तो कुछ सिटीज़ जो पटना, जो बिहार के अंदर हैं।
जो कि जिनके पास कनेक्टिविटी बहुत ज़्यादा है, पटना की तरह ही कानपुर, इलाहाबाद, ये सारी की सारी भी हैं। And of course Kolkata, Bhopal, Lucknow, ये अन्य क्षेत्र हैं बिहार के बाहर जो कि आपके, तो बिहार के अंदर अगर हम बात करें तो सिर्फ और सिर्फ पटना आपका आ रहा है जिसमें फोर जी कनेक्टिविटी हाईएस्ट रही है। तो पटना ने टॉप कर दिया है फोर जी एक्सपीरियंस को प्रोवाइड करते हुए। बिहार के मुख्यमंत्री सिविल, सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना, सिविल सेवा, सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना, तो यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं ये उन लोगों के लिए है जो कि सिविल सर्विसेज में, ताकि वो चाहते हैं कि जो, जो, जो लोग हैं जिनको मदद चाहिए वो अच्छी तरह से सिविल सर्विसेज के लिए तैयारी कर सकें। इसके लिए बिहार ने मुख्यमंत्री सिविल सेवा, सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना का आरंभ किया है। ये मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित, अनुसूचित जनजाति सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना है। ये महादलित को हेल्प कर रही है ताकि वो अपनी पढ़ाई में उनको पूरी की पूरी मदद मिल पाए। ये पचास हजार रुपये से लेके एक लाख रुपए तक देगी S C S T respectively को, और क्यों देगी? ताकि ये क्लियर कर सके सिविल सर्विसेज के एग्जाम्स जो कि बिहार पब्लिक सर्विसेज कमीशन या यूपीएससी से कंडक्ट होते हैं। तो ये चाहते हैं कि ये जो महादलित हैं, ये जो एस सी एस टी के स्केड्यूल एस सी एस टी के जो लोग हैं जिनको ज़्यादा मौका नहीं मिल रहा है, उनको अच्छी तरह से प्रोत्साहन मिले ताकि गवर्नमेंट आपको पैसा दे रही है, राइट। और अगर हम बात करें तो बिहार के मुख्यमंत्री सिविल सर्विसेज प्रोत्साहन योजना के नेक्स्ट मेजर जो स्टेप है, ये मतलब आपका जो पहला हो चुका था स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड सिस्टम, उसके बाद सिविल सर्विस प्रोत्साहन योजना सेकेंड बेस्ट स्कीम मानी जा रही है। ये पूरा का पूरा जो है ये लोन्स भी प्रोवाइड करेंगी लोगों को और साथ ही साथ में इनको पूरी प्रोत्साहन देंगी ताकि सिविल सर्विसेज में ज़्यादा से ज़्यादा लोग अच्छी तरह से तैयारी करके उनको क्लियर कर सकें। बिहार के मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना, ये भी बिहार की एक इम्पॉर्टेंट योजना है। मुख्यमंत्री कन्या योजना जो है ये स्टॉप करना चाहता है चाइल्ड मैरिज को, और इसके अंदर इन्होंने काफ़ी सारे स्टेप्स लिए हैं ताकि जब एक बेटी पैदा हो रही है तो, तो वो पैसा दे रहे हैं, फिर उसके बाद अगर बेटी पूरी की पूरी शिक्षा कंप्लीट कर रही है तब भी वो पैसा दे रहे हैं। तो इसमें गवर्नमेंट ने, बिहार की गवर्नमेंट ने मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के अंतर्गत पाँच हज़ार रुपये on the birth of the कन्या, जब कन्या का जन्म होगा, दस हज़ार रुपये अगर कन्या ने पूरे के पूरे एग्जामिनेशन स्कूल के कंप्लीट कर दिए हैं लेकिन अनमैरिड है, विवाहित नहीं है, तो आपको दस हज़ार रुपये दिए जाएंगे और पच्चीस हज़ार रुपये अगर कन्या ने पूरी की पूरी डिग्री, ग्रेजुएशन डिग्री भी ले ली है। और ये जो है ये पूरा का पूरा ये बेनिफिट करेगा कम से कम वन पॉइंट एक, वन पॉइंट छः महिलाओं को, एक पॉइंट छः महिलाओं करोड़ महिलाओं को, ये गर्ल्स को ये हेल्प करेगा पर ईयर। और एक और चीज़ जो हमें याद रखनी है, important features, Bihar government spend करेगा ऑलमोस्ट फिफ्टी फोर थाउजेंड वन हंड्रेड रुपये, कम से कम पचपन हज़ार रुपये ये एक कन्या के ऊपर स्पेंड करेगा। और इनिशिएटिव्स भी और लिए गए हैं ताकि इंसेंटिव्स दे सके कन्या को, ताकि कन्या अच्छी तरह से पढ़ पाए।
और उनका मैरिटल रेट कम हो जाए। Bihar student credit card system scheme, ये Edu Fincorp to provide loans to students. तो ये जो पूरी की पूरी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड स्कीम जो है, स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड स्कीम, इसके अंतर्गत बिहार ने क्या कर दिया है कि स्टूडेंट्स को अगर हायर एजुकेशन चाहिए तो वो लोन्स जो है वो ईजिली ले सकते हैं और ये एजुकेशन फाइनेंस कॉरपोरेशन के साथ साथ to provide loans under Bihar student credit card scheme. तो अगर हम बात करें तो लोन्स अप टू चार लाख रुपए, आप अपने लोन्स जो है वो चार लाख तक आप ले सकते हैं और लोन का जो अमाउंट है, amount to pursue higher education उनको दिया जाएगा। और अगर हम बात कर रहे हैं तो ये चाहते हैं कि जो इन्वॉल्वमेंट ऑफ बैंक्स है वो कम से कम हो जाए ताकि लोग अपने आप ही credit card scheme, student credit card scheme को अवेल करके लोन लेके अपनी शिक्षा को ग्रहण कर सकें। अगर हम बात कर रहे हैं तो बिहार के मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक रोजगार ऋण योजना फॉर माइनॉरिटीज भी पूरी की पूरी लॉन्च हो गई और ये इंपॉर्टेंट है। मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक रोजगार योजना ऋण योजना ये माइनॉरिटीज के लिए है और ये एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करेगी माइनॉरिटीज के लिए, अल्पसंख्यक वर्ग के लिए। और ये जो फैमिलीज हैं जिनके पास बहुत ही मॉडेस्ट इनकम है उन, उनके लिए भी है। Chief minister minorities employment loan scheme, इसके भी गाइडलाइंस यहाँ पर निकासित कर दिए गए हैं और इस स्कीम के अंदर अनएम्प्लॉयड कैंडिडेट्स जो है वो लोन अवेल कर सकते हैं पाँच लाख तक का। तो अगर हम बात कर रहे हैं कि मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक रोजगार ऋण योजना के अंतर्गत ये पाँच लाख तक का लोन ले सकते हैं कि ताकि अपना खुद का कारोबार शुरू कर सके। अगर ये लोग अनएम्प्लॉयड हैं, अगर एम्प्लॉयड हैं तो नहीं ले सकते हैं, अगर अनएम्प्लॉयड हैं तो अपना खुद का रोजगार अपने पैरों पर खड़े होने के लिए ये पाँच लाख तक का लोन ले सकते हैं। ये एज ग्रुप अट्ठारह से पचास वर्ष के आयु लोगों के लिए ही है जो बिहार गवर्नमेंट दे रही है। Bihar will provide loans up to five lakh to the selected candidates on the following rate of interest. तो जो जो सिलेक्ट हो जाएंगे तो वहां पर लोन अमाउंट दिया जाएगा और लोन का रीपेमेंट भी बिहार गवर्नमेंट ने डिसाइड कर दिया है। बिहार गवर्नर सत्यपाल मलिक, उनको एडिशनल चार्ज दे दिया गया है उड़ीसा का। तो बिहार के सत्यपाल मलिक को एडिशनल चार्ज उड़ीसा का दे गया, दे दिया गया है क्योंकि एस सी जामिर जो उड़ीसा के गवर्नर थे वो रिटायर हो चुके हैं, तो इसीलिए सत्यपाल मलिक को एडिशनल चार्ज दे दिया गया है। अगर हम बात करें तो एशियन डेवलपमेंट बैंक ने लोन देने का घोषणा कर दी है। 84 मिलियन डॉलर्स का लोन जो है for water projects in Bihar, water projects जो है बिहार के लिए, उसके लिए Asian developmental bank ADB, ADB loan देगी ताकि जो सारे के सारे वाटर बेस्ड प्रोजेक्ट्स हैं बिहार में वो अच्छी तरह से कंप्लीट हो जाएं। और ये ऑलमोस्ट 84 डॉलर्स का, 84 मिलियन डॉलर्स का लोन देगी। यहाँ पर ज़्यादातर जो क्षेत्र हैं जहाँ पर वाटर <clears throat> प्रोजेक्ट्स अंडरटेक होंगे, जैसे कि भागलपुर, गया, ये इन टाउन्स पे मेन फोकस रहेगा। <clears throat> भागलपुर, गया, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, ये सारे के सारे क्षेत्र भी बेनिफिट होंगे ताकि वाटर सप्लाई मिल पाए 2021 तक हर एक इन क्षेत्रों में, क्योंकि एशियन डेवलपमेंट बैंक ये लोन दे रही है। फोर्थ इंटरनेशनल धर्मधामा धर्मधामा कॉन्फ्रेंस ये नालंदा में हुई है। तो ये फोर्थ इंटरनेशनल जो धर्मधामा कॉन्फ्रेंस है ये क्यों हुई है? ये नालंदा डिस्ट्रिक्ट में हुई है, राजगीर के नालंदा डिस्ट्रिक्ट के अंदर। और नालंदा यूनिवर्सिटी जो है ये वैसे भी कोलैबोरेट करती रहती है सेंटर फॉर रिलीजन के साथ और ये वियतनाम बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटीज़ के साथ, ताकि ये जो धर्मधामा ट्रेडिशंस है इनका पूरी के पूरी तरह से प्रिजर्वेशन हो सके। तो ये इसका फोर्थ कॉन्फ्रेंस हुई थी। बिहार ने टॉप कर दिया है national topper in financial year 2017 growth with 10.3 PC। अगर हम बात कर रहे हैं तो बिहार ने टोटल 7.5% का ग्रोथ दिखाया है, 7.5% का ग्रोथ दिखाया है, जो कि नेशनल एवरेज से बहुत ही ज़्यादा बेहतर है। नेशनल एवरेज ग्रोथ जो है वो 7% का रहा है, लेकिन बिहार की अगर हम बात करते हैं तो बिहार में 7.5% इनका ग्रोथ रेट रहा है। तो बिहार का ग्रोथ रेट हायर रहा है नेशनल एवरेज से और इसीलिए बिहार ने टॉप भी किया है फाइनेंशियल ईयर 17 का growth rate, right. Gross financial deficit भी बिहार का जो गवर्नमेंट का रोज वो भी राइज कर गया था। एग्रीकल्चरल सेक्टर ने भी विटनेस किया था एक तरह का ग्रोथ रेट, तो ये भी चीज़ हमें थोड़ा सा ध्यान में रखनी पड़ेगी। 60 art works exhibited at Bihar museum. Bihar museum की जो पंद्रह दिन की पंद्रह दिन की एग्जीबिशन थी 5 अप्रैल से 20 अप्रैल तक, वहां पर 60 कम से कम आर्ट वर्क्स एग्जिबिट हुए थे और ये बिहार म्यूजियम के अंदर थे। इस पूरी की पूरी एग्जीबिशन का नाम था कॉन्स्टेलेशन। कॉन्स्टेलेशन इस पूरी एग्जीबिशन का नाम था। बिहार के चीफ मिनिस्टर ने फर्स्ट ड्राइविंग ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जो कि मारुति सुजुकी के साथ कोलैबोरेशन में हुआ है उसे इनॉग्रेट कर दिया गया है। तो पहला driving and training research institute जो है वो बिहार के अंदर खुल चुका है। नीतीश कुमार ने ही इसे इनॉग्रेट किया था और ये औरंगाबाद में स्टेट का पहला इंस्टीट्यूट है फॉर ड्राइविंग एंड ट्रेनिंग, औरंगाबाद में ये खुला गया है। और अगर हम बात कर रहे हैं तो इन्होंने इसके लिए एमएसआईएल से पूरा का पूरा कोलैबोरेशन लिया था मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड के साथ, जो कि लार्जेस्ट कार मैन्युफैक्चरर है। इससे पहले इन्होंने साथ साथ में ट्रेन द ट्रेनर मॉडल भी लिया है। दैट मीन्स कि जो लोग ड्राइविंग को सीख चुके हैं मल्टीप्लाइंग इफेक्ट होने के लिए वो दूसरे अन्य ड्राइवर्स को भी ट्रेन करेंगे। तो ट्रेन ट्रेनर पूरा का पूरा मॉडल भी एमएसआईएल ने शुरू करा है in association with Bihar government. और अगर हम बात कर रहे हैं तो ये साथ साथ में एमएसआईएल रोड सेफ्टी अवेयरनेस प्रोग्राम्स को भी कंडक्ट करेगा। रादर सिर्फ और सिर्फ सेटअप नहीं करें लेकिन रोड सेफ्टी प्रोग्राम्स को भी लिखेगा। अगर हम बात कर रहे हैं तो ITDR Indian driving training and research institute अभी औरंगाबाद बिहार में तो खुल चुका है, लेकिन इससे पहले दो हैं दिल्ली के अंदर, दो हैं हरियाणा में, एक है उत्तराखंड में और एक है गुजरात के अंदर। और ये अन्य क्षेत्रों में भी driving research and learning centres खोलेंगे। बिहार हैंडओवर करेगा तीन thermal power plants to NTPC. Bihar तीन जो थर्मल प्लांट्स है वो एनटीपीसी को दे देगा। नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन को तीन जो प्लांट्स है बिहार वापस कर देगा। बेगूसराय में जो बुरानी थर्मल पावर स्टेशन है बीटीपीएस उसको हैंडओवर कर देगा। मुजफ्फरपुर में जो आपका जॉइंट वेंचर है कांति बिजली उत्पादन निगम लिमिटेड KBUNL, इसको भी ये आपके एनटीपीसी को दे देगा, आपके नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन को दे देगा। नाबी नगर में, नाबी नगर में जो नाबी नगर पावर जनरेटिंग कंपनी है एनपीसीजीएल, इसे भी बिहार एनटीपीसी को वापस कर देगा, नेशनल थर्मल पावर को कॉरपोरेशन को वापस कर देगा। बीसीसीआई की technical committee approves Bihar participation in Ranji trophy. जो बीसीसीआई की टेक्निकल विंग है जिसे सौरव गांगुली हेड कर रहे थे, उसने अप्रूवल दे दिया, उसे क्लीन चिट दे दिया है कि बिहार रीइंस्टेट हो जाएगा नेक्स्ट रणजी ट्रॉफी में। रणजी ट्रॉफी जो कि क्रिकेट क्षेत्र में डोमेस्टिकली काफ़ी माननीय पूरी की पूरी ट्रॉफी है, उसमें बिहार रीइंस्टेट हो चुका है। Sourav Ganguly led technical team ने ये घोषित कर दिया गया है। तो ये चीज़ हमें याद रखना है कि वो रिकमेंडेड, और टेक्निकल टीम ने ये भी रिकमेंड किया है कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स जो हैं वो भी रणजी ट्रॉफी में लाए जाने चाहिए। सौ बीपीओज जो कि विमेन को केटर कर रहे हैं, एससी एसटी को केटर कर रहे हैं, वो बिहार के ज़िले में आएंगे, ऐसा रवि रविशंकर प्रसाद ने घोषित कर दिया गया है। कॉमन सर्विस सेंटर जो है बिहार में, ये गवर्नमेंट के ओर से आएंगे ताकि विमेन को एम्पावरमेंट मिल सके, विमेन को एम्पावर किया जा सके और जो लोग एससी एसटी को बिलोंग कर रहे हैं उनको भी एम्पावर किया जाए। अगर हम बात कर रहे हैं तो स्मॉलर बीपीओ जो सेंटर्स हैं इनमें पाँच से दस की सीट्स होंगी जो एस सी एस टी के विलेजेस में होंगी। बीपीओ सेंटर्स पहले ही आ चुके हैं पटना में, मुजफ्फरपुर में, तो ये सारे के सारे हैं। लेकिन कहाँ पे और खुलेंगे, ये सामस समस्तीपुर में खुलेंगे, दिवारी में खुलेंगे, गाजीपुर में खुलेंगे। तो पूरे के पूरे सौ बीपीओ जो हैं केटरिंग टू विमेन ये खुलेंगे बिहार के अंदर। यहाँ पर ख़त्म होता है हमारा पहला भाग बिहार के करंट अफेयर्स को। आप अच्छी तरह से सारे के सारे जो करंट अफेयर्स आपने देखे हैं उन्हें नोट डाउन कीजिए, लिखिए, ताकि आपको पता रहे कि क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें, महत्वपूर्ण चीज़ें घटी गई हैं। और पार्ट टू में अन्य इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ है बिहार के करंट अफेयर्स से रिलेटेड, हम उन्हें अच्छी तरह से देखेंगे ताकि आप अच्छी तरह से प्रिपेयर्ड हो किसी भी तरह के एग्जाम्स जहाँ पर बिहार रिलेटेड करंट अफेयर्स पूछे जाएंगे उन्हें आंसर करने के लिए।